So our next article is 4.17 response of a medium to the EM waves or behavior of a medium as a conductor or insulator to the EM waves. ठीक है? तो अब हमने देखना है कि अगर कोई मीडियम है, कोई मीडियम प्रेजेंट है तो EM waves के लिए उस मीडियम का क्या रिस्पॉन्स है? ठीक है? तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए Conductor क्या है, Insulator क्या है, ठीक है? फॉर अगर इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, जैसे करंट होता है, करंट वायर्स का पता है आपको, वायर्स क्या होती हैं, कंडक्टर्स होती हैं, वायर में करंट पास करता है। जैसे अगर कोई भी वायर है तो उसके अंदर करंट फ्लो करता है, उसको बोलते हैं Conductor. और अगर करंट किसी चीज़ में नहीं फ्लो करता वो क्या है, Insulator. ठीक है, जैसे हम वायर्स किस मटेरियल की बनाएंगे, Conductor की बनाएंगे। जैसे कॉपर वायर्स हैं, कॉपर वायर Conductor है, वुड है, वुड क्या है, Insulator है। हम वायर जो है, वायर वुड की क्यों नहीं बना देते, क्योंकि उसमें करंट पास ही नहीं होगा, तो वो तो Insulator है। ठीक है, तो हमें क्या वायर्स बनाते हैं इलेक्ट्रिक, हमें चाहिए कि करंट उसमें से पास करे, Conductor की वायर्स बनाते हैं। ठीक है, Conductor Insulator का पता चल गया। तो ऐसे ही अब हमने देखना है कि अगर कोई मीडियम है तो वो मीडियम EM waves के लिए वो मीडियम Conductor है या Insulator है। ठीक है, वो क्या मतलब है कि जैसे सपोज़ ये है कोई मीडियम है, ठीक है, ये EM waves हैं, EM waves vacuum में ट्रैवल कर रही हैं, इधर मीडियम में अब है कि पास करेंगी कि नहीं करेंगी। अगर तो मीडियम में पास कर जाएं, जैसे ये है, ये वेव्स हैं, मीडियम में भी पास कर रही हैं, मीडियम में पास कर गई मतलब कि ये मीडियम क्या बन गया EM waves के लिए, Conductor. और अगर EM waves नहीं पास कर रही, उसमें से उसकी ऐसी प्रॉपर्टीज़ हैं कि वो पास नहीं कर सकती, ये मीडियम उसको पास नहीं करने दे रहा, तो फिर ये मीडियम क्या हो गया, Insulator EM waves के लिए। ठीक है, यही है कि behaviour of a medium as a conductor और Insulator, मतलब कि जो मीडियम है उसका क्या रिस्पॉन्स है, वो Conductor एक्ट करेगा या Insulator. ठीक है, अब ये हमने देखना है, ये कहाँ से देखेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर से। ये पहले भी मैंने आपको बताया था कि ई और एच का रिलेशन होता है थ्री सेवन सेवन टाइम्स, तो जो ई वेक्टर है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है as compare to H vector, तो हमने ई वेक्टर लेना है इसमें। ई वेक्टर का क्या फॉर्मूला है, E is equals to E naught E raise to power iota omega t minus gamma x. ये है for a medium where sigma is not equal to zero. ठीक है, हम कंडक्टिंग मीडियम ले रहे हैं, कंडक्टिंग मतलब कि जो उसमें से करंट है, करंट पास कर सकता है आई। तो अब EM waves का देखना है कि ई और एच वेक्टर उसके लिए क्या होगा, कि उसके लिए वो पास करेंगी वेव्स के नहीं करेंगी। ठीक है, तो ये है ई वेक्टर की इक्वेशन। तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, ये गामा में है, के में भी लिख सकते हो, E naught E raise to power minus k x E raise to power iota omega t minus k x. ठीक है, तो कोई भी लिख लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये ई वेक्टर की इक्वेशन आ गई। तो अब हमने कंडक्टिविटी देखनी है कि कंडक्ट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। तो कंडक्टिविटी दो तरह की होती है, जैसे एक तो है कंडक्शन करंट, एक डिस्प्लेसमेंट करंट। ये मैंने आपको पॉइंटिंग वेक्टर में भी करवाया था और एम्पियर सर्कुलर लॉ में भी बताया था कि दो तरह के करंट्स होते हैं। जो वायर्स में होता है वो नॉर्मली I और उसकी करंट डेंसिटी होती है जे करंट डेंसिटी, ये है कंडक्शन करंट, कंडक्शन करंट की डेंसिटी, और जो कैपेसिटर में होता है वो क्या है, डिस्प्लेसमेंट करंट। तो ये है displacement current density curly D by curly T, ठीक है। तो जे क्या है, जे is sigma ई और curly D by curly T, इसको सॉल्व करना है। डी क्या होता है, एप्सिलॉन ई, और एप्सिलॉन बाहर आ गया, ये क्या आ गया, curly E by curly T. E को अब सॉल्व करना है इस चीज़ को, curly E by curly T. E क्या है ये, तो इसको अब सॉल्व करेंगे, ये है करली टी के साथ, मतलब टी के साथ डिफरेंशियल है, टी के साथ कौन सी टर्म है, ओमेगा टी, तो इसके साथ क्या बाहर आ जाएगा, एओटा ओमेगा, एओटा ओमेगा, और एप्सिलॉन ये है, ये इधर आ गया, तो ई नॉट पहले ही बाहर था और ये बाकी टर्म ये एज it is आ गई, ठीक है। तो ये पीछे वाले जो है E naught into E raise to power this, ये ई वेक्टर है, इसको ई वेक्टर लिख दिया, ये क्या आ गया, iota omega T E vector. अब जे और curly D by curly T, इन दोनों को डिवाइड कर दो, तो ये क्या आ गया, sigma E by iota omega epsilon E. यहाँ पे टी लिखा है ना, ये एप्सिलॉन ही आना है, ये ठीक कर लेना, ठीक है। तो इसको डिवाइड करके ये आ गया, तो ई वेक्टर कॉमन है, कैंसिल हो गया, तो क्या बच गया, sigma by iota omega epsilon. अब कंडक्शन करंट और डिस्प्लेसमेंट करंट की ये हमारे पास वैल्यू आ गई, ठीक है। तो अब कंडक्टर्स क्या होते हैं, उसमें हाई कंडक्टिविटी होती है, सिग्मा हाई, तो अगर सिग्मा की वैल्यू हाई होगी in comparison to omega epsilon, तो फिर क्या होगी, Medium ऐसे एक्ट करेगा एज अ Conductor. तो अगर सिग्मा की वैल्यू लेस हो गई as compare to omega epsilon, तो सिग्मा एक्ट करेगा एज एन Insulator, ठीक है। ये देखो जैसे दिया हुआ है फॉर गुड कंडक्टर्स, अगर Conductor अच्छा है मतलब कि कंडक्टिविटी ज़्यादा होगी, जो कंडक्शन करंट है वो ज़्यादा होगा as compare to displacement current, तो फिर sigma is greater than greater than epsilon omega. और जो Insulator या फिर डाइलेक्ट्रिक है उसके लिए क्या होगा, लेस, ठीक है। और ये जैसे हम देखेंगे कि कितनी वैल्यू लेस है, कि ये बता तो दिया कि ये ग्रेटर होगा, ये लेस होगा, तो कितनी कोई वैल्यू होगी कि जहाँ पे हम कहेंगे कि ये Insulator है या ये डाई या फिर Conductor है। ठीक है, तो इसको लेना है हंड्रेड, कि अगर ये जो है सिग्मा, ये इससे हंड्रेड टाइम्स ग्रेटर है, sigma is hundred times greater than omega epsilon, अगर उससे सौ गुना ज़्यादा है तो फिर कहेंगे कि it is Conductor. और अगर सिग्मा is greater than, तो अगर ये क्या है सौ गुना कम है, omega epsilon is less than hundred times sigma, तो फिर क्या हो गया ये Insulator. और इसके मिड में जो वैल्यूज़ लाई करेंगे ये क्या है, अगर ये ऐसे है sigma is greater than hundred times omega epsilon, तो यहाँ पे क्या टर्म है सिग्मा बाय ओमेगा एप्सिलॉन, तो इसको इधर डिवाइड कर दो, sigma by omega epsilon is greater than hundred, तो आ गया Conductor. तो इधर क्या है उल्टा है, हंड्रेड इधर है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन। ये कहा गया कि अगर हंड्रेड से ज़्यादा वैल्यूज़ हैं तो वो क्या हो गया Conductor, और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन से कम वैल्यू है तो वो Insulator. और इसके मिड में जो वैल्यूज़ लाई करेंगी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन से हंड्रेड में, तो वो क्या है सेमी Conductor. ठीक है, और अब फर्स्ट वाला पॉइंट कि जैसे इनका रिलेशन में क्या आ रहा है, एओटा आ रहा है, तो जो एओटा होता है ना, it is equal to phase difference of pi by two. जब भी एओटा आएगा तो उसका मतलब है कि पाई बाय टू का फेज़ डिफरेंस है। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि जे जो है कंडक्शन करंट और curly d by curly t displacement current, इन दोनों में कितना फेज़ डिफरेंस है पाई बाय टू का। ठीक है, इसका एक क्वेश्चन है वो इस आर्टिकल के बाद में मैं आपको बताती हूँ अभी। थर्ड है, अब हमने देखना है कि रिस्पॉन्स ऑफ Medium कैसे है। जैसे यही हमने ये देखना है ना कि रिस्पॉन्स ऑफ अ Medium, कि कौन सा Medium Conductor होगा, कौन सा Medium Insulator होगा। जैसे ये कोई Medium गिवन है, अगर कोई Medium है तो उसकी जो प्रॉपर्टी होती है सिग्मा हो गया, एप्सिलॉन, म्यू, ये सारी Conductor की सॉरी Medium की प्रॉपर्टीज़ हैं कि ये Medium है, इसकी कोई एप्सिलॉन वैल्यू फाइनाइट होगी, ओमेगा एप्सिलॉन म्यू और सिग्मा, ठीक है। ये जैसे कोई Conductor है, इसमें करंट कैसे कंडक्ट करता है, सिग्मा, ये मटेरियल की प्रॉपर्टी है, एप्सिलॉन इसकी प्रॉपर्टी है, म्यू इसकी प्रॉपर्टी है। और जो ओमेगा है ये वेव है, वेव की कोई ना कोई फ्रिक्वेंसी होगी, न्यू, न्यू से टू पाई न्यू ओमेगा आ जाएगा, कोई ना कोई वेवलेंथ होगी। ये प्रॉपर्टीज़ हैं वेव की, ये वेव की प्रॉपर्टीज़ हैं, ये मीडियम की हैं, ठीक है। और ये तो मीडियम की प्रॉपर्टीज़ हैं, और अब देखना है कि किसी एक मीडियम के लिए कोई वेव जिसकी कोई ओमेगा की वैल्यू है वो Conductor बनेगी या Insulator बनेगी, ठीक है। तो इसमें रिलेशन क्या है, ये वाला सिग्मा बाय एओटा ओमेगा ई। और अब ये भी हमें पता है कि अगर इसको डिवाइड करके हंड्रेड से ज़्यादा वैल्यू आ रही है तो वो क्या है, हंड्रेड या हंड्रेड से ज़्यादा वैल्यू Conductor, और पॉइंट वन से कम वैल्यू है Insulator, और इन दोनों के पॉइंट वन और हंड्रेड के अंदर जो लाई करेंगे वो है सेमीकंडक्टर, ठीक है। तो अब ये किसके ऊपर डिपेंड कर रही है, ओमेगा के ऊपर, क्योंकि सिग्मा और एप्सिलॉन किसी मीडियम के लिए ये तो कांस्टेंट होंगे, अगर एक ही मीडियम है उसका सिग्मा भी एक ही वैल्यू होगी, एप्सिलॉन भी एक ही वैल्यू होगी। ओमेगा किसकी है, वेव की वैल्यू। वेव अगर अलग अलग वेव होगी, अगर एक वेव है उसकी वैल्यू ओमेगा कुछ और होगी, अगर कोई और EM वेव आएगी उसकी ओमेगा की वैल्यू कुछ और होगी, ठीक है। तो रिस्पॉन्स किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, upon frequency, omega is equals to two pi nu, frequency के ऊपर डिपेंड कर रहा है, ठीक है। जैसे मतलब कि अगर सेम ही कोई मटेरियल है, जैसे कॉपर है, कॉपर के लिए एक कोई फ्रिक्वेंसी की EM waves आएगी वो बिहेव करेगी, उस, उसको लगेगा कि ये मटेरियल एज Conductor है, और अगर कॉपर के लिए और कोई EM वेव आएगी उसको लगेगा कि ये Insulator है। ये अब नेक्स्ट एग्जांपल में क्लियर होगा। जैसे कॉपर है, कॉपर का सिग्मा और एप्सिलॉन फिक्स्ड होते हैं कि इसकी कंडक्टिविटी इतनी है, कॉपर क्या है, कंडक्टिंग मटेरियल है, करंट इसमें कंडक्ट करता है, कंडक्टिविटी इतनी है, एप्सिलॉन इसका इतना है, ठीक है। और अगर हमारे पास यूवी लाइट, यूवी लाइट क्या है, EM waves हैं ये भी, जितनी भी जो लाइट होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में, visible UV, X rays, gamma rays, microwave, radio wave, सारी EM waves हैं। और अगर यूवी वेव्स जो हैं वो कॉपर के ऊपर फॉल करेंगी, उसका यूवी के लिए न्यू होता है ten raise to power sixteen hertz, ठीक है, ये उसकी फ्रिक्वेंसी है। तो अब हमें फाइंड करना है यही चीज़, सिग्मा बाय ओमेगा एप्सिलॉन, ठीक है। तो ओमेगा एप्सिलॉन पहले देखना है, टू यहाँ पे न्यू है, न्यू से टू पाई न्यू ओमेगा आ जाएगा और एप्सिलॉन गिवन है, इसको सॉल्व करके ये वैल्यू आ गई, ठीक है। ये कहाँ पे आई है, टेन रेज टू पावर फाइव में। ओमेगा एप्सिलॉन है टेन रेज टू पावर फाइव और सिग्मा क्या है ten raise to power seven में। अब इनमें से कौन सा ग्रेटर है, ten raise to power seven, ठीक है, सिग्मा, सिग्मा ग्रेटर है, मतलब सिग्मा इज ग्रेटर, तो सिग्मा ग्रेटर है, सिग्मा क्या शो करता है, conductivity, conductivity is more than omega epsilon, so ये क्या हो गया, conductor. Ten raise to power sixteen के लिए ये कॉपर Conductor एक्ट कर रहा है। अगर कॉपर के ऊपर ही, इसी मटेरियल के ऊपर एक्सरेज फॉल करें, एक्सरेज की फ्रिक्वेंसी है ten raise to power twenty hertz, ठीक है। तो अब क्या है, फ्रिक्वेंसी चेंज हो गई, सिग्मा और एप्सिलॉन ये सेम है, इसके लिए अब ओमेगा ई निकालो, ओमेगा क्या है टू पाई न्यू, इसका टू पाई न्यू किया, एप्सिलॉन यही वाला रहेगा, तो फिर इसकी वैल्यू ये आती है, ये क्या है ten raise to power nine, omega E आ गया टेन रेज टू पावर नाइन और सिग्मा क्या है टेन रेज टू पावर सेवन। अब कौन सा ग्रेटर है, ये वाला omega E, omega epsilon is greater than sigma, तो अब ओमेगा एप्सिलॉन ग्रेटर है, सिग्मा क्या हो गया स्मॉल, जब ये स्मॉल है तो मटेरियल बन गया Insulator या फिर डाइलेक्ट्रिक, ठीक है। तो अब हमें पता चला कि सेम ही मटेरियल है तो उसमें दो फ्रिक्वेंसी फॉल की हैं, ये क्या है ten to power sixteen, ten to power twenty, तो इसमें से ये हाई है, ये लो है, टेन टू पावर सिक्सटीन लो है, तो लो फ्रिक्वेंसी Conductor के ऊपर फॉल करती है लो फ्रिक्वेंसी, तो फिर वो EM waves के लिए बिहेव करता है एज अ Conductor. और अब Insulator के देखते हैं कि Insulator के लिए लो फ्रिक्वेंसी क्या करेगी। Conductor में तो लो फ्रिक्वेंसी ठीक है कंडक्ट कर रही है, और Insulator में क्या होता है कि जो लो फ्रिक्वेंसी है वो भी एज अ Insulator ही बिहेव करती है, मतलब कि Insulator वैसे भी करंट भी नहीं कंडक्ट कर रहा तो वो EM waves को भी कंडक्ट नहीं करता, ना ही हाई पे ना ही लो पे। इसकी एग्जांपल ले लो, जैसे कंडक्ट इंसुलेटर्स होते हैं उसकी क्या है, सिग्मा काफ़ी कम होता है, sigma tends to minus fifteen में होता है, epsilon tends to minus eleven में होता है। तो फिर उसका क्योंकि हम ये कर रहे हैं कि, अ, इसमें जैसे न्यू लिया है तो इसको कोई भी न्यू वैल्यू ले लो, अ, इसको आप ऐसे भी कर सकते हो कि जैसे ये एग्जांपल लिए ना, यही टू, दोनों न्यू ले लो, ये हाई और लो वाले, तो फिर भी देख सकते हो कि ये इसका क्या रिलेशन है, तो उसमें दोनों के लिए ओमेगा एप्सिलॉन ग्रेटर आएगा। तो अब यहाँ पे क्या किया है, sigma by omega epsilon, sigma क्या है ten power minus fifteen, omega कोई भी ले सकते हैं, लो हाई ये इन्होंने अभी नहीं लिया और एप्सिलॉन लिख दिया, ठीक है। ये क्या आ गया ten raise to power minus four by omega. तो अब क्या है कि अगर कोई लो फ्रिक्वेंसी भी हो तो भी क्या होगा, कंडक्शन करंट कम ही होगा, ठीक है।
इंसुलेटर्स के लिए लो हो हाई हो दोनों के लिए Insulator, और Conductor के लिए लो में Conductor और हाई में Insulator, ठीक है। ये तो हो गया रिस्पॉन्स। और अब एक इससे क्वेश्चन आता है, जैसे एक यहाँ पे भी आपको मैंने बताया था कि एओटा से पाई बाय टू का फेज डिफरेंस है, तो इसके रिलेटेड क्वेश्चन आता है एक, वो मैं अपने नेक्स्ट पार्ट में बताती हूँ।